नमस्कार दोस्तों पढ़ने पढ़ने के ओनलाइन प्लेटफॉर्म कक्षा केंद्र पर आप सभी का स्वागत है सम्धान की छोटी छोटी वीडियो की श्रीज में मैं आपको बताऊंगा सम्धान की टर्मिनोलोजी के बारे में कुछ ऐसे शब्दों के बारे में जिनको जानना इसलिए महतपूर है क्योंकि उनको जानने के बाद आप सम्धान को अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं जो एक ने सिर्फ स्टूडेंट बलकि आम नागरिक को भी जरूर करना चाहिए आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कोरम के बारे में अब ये कोरम क्या होता है उसको समझने के लिए हम कुछ चीजों पर बात करेंगे तो आज हम बात करेंगे किसके बारे में कोरम के बारे में कोरम को हिंदी में बोलते हैं गणा पूर्ती अब नाम सही समझ में लग रहा है किसी चीश के पूर्ती, किसी भी मिटिंग को स्टार्ट करने के लिए जरूरी नंबर्स चाहिए होते हैं, वही होता है कोरम या गणापूर्ती, अब उसको समझी पहले यह है क्या, भई कोरम का मतलब है किसी चीश को किसी मिटिंग को स्टार करने के जरूरी नंबर कैसे समझेंगे मान रो आपको लूडो खेलने हैं अब लूडो खेलने के लिए कम से कम दो लोग तो होने चाहिए यानि कि लूडो का कोरम कितना है दो ऐसे ही किसी भी मिटिंग का एक कोरम होता है हमारे यहां सबसे बड़ी पंचायत कौन सी है संसद है सबसे बड़ी पंचायत कौन सी है पार्लियमेंट उसमें लोकसभा और क्या है राज्यसभा इनका क्या होता है कितना होता है एक बटे दस यानि कि कुल मेंबर्स का दसवा हिस्सा लोकसभा में कितने सदस्से हैं 545 राज्यसभा में कितने हैं 245 तो इनका एक बटे 10 यानि कि 55 और 25 क्या है इनका कोरम है इसकी ब्यवस्ता कहां से की गई है कोशन यहां से बनेगा article 100 में कहा गया है लोकसभा और राजयसभा के कोरम के बारे में ऐसा ही राज्ये में क्या होता है बिधान सबा है तो वहाँ पर article 189 की बात की गई है और सिर्फ लोकसवा और राज्यसवा या बिधानसवा ही नहीं बलकि ग्राम पंचायत जो आपके गाउं की क्या है संसद है उसमें भी कोरम की बात की गई है आर्टिकल 243A में वहाँ पे भी कितना होता है एक बटे 10 अब कोरम बहुत जरूरी है वरना क्या होगा लोकसवा के दो मैंबर आएंगे कियाएंगे ये अमने चर्चा कर लिए बिल पास हो गया इसी लिए कोरम रखा गया है कि कम से कम इतने लोग तो होने ही चाहिए, यह तो बात होगी कोरम के numbers की, अब आप अपने घरों में देखो, कभी-कभी क्या होता है कि मम्मी पापा आएंगे तब ही बात होगी इसका मतलब वहाँ भी कोरम है सिर्फ लोकसवा में नहीं, राज्यसवा में नहीं आपके और हमारे घर में भी कोरम है, लेकिन घर वाला कोरम quality based होता है कि मम्मी पापा आएंगे, पैसा तो भई देंगे इसलिए उनका होना बहुत जरूर ही है लेकिन यहाँ पर कोरम quality based नहीं होता है quantity based होता है, तो यह था कोरम, ऐसी बहुत सारी शब्दावली